Hello viewers, welcome back to my channel. आज का हमारा ब्लॉग होने वाला है इस ब्यूटीफुल से Trendy potli bag का। तो आज हम इसे बनाएंगे, तो चलिए अपना ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले लेना है आपको ये प्लेट एंड पेपर। Then हमको क्या करना है, इस प्लेट को इस पेपर पे रख के एक राउंड शेप बना लेना है। आपके पास जो प्लेट अवेलेबल है आप उसका यूज़ कर सकते हैं। तो हमने इस पर एक राउंड शेप ड्रॉ कर लिया है। तो मैं आपको इसका डायमीटर बता दूं, तो देखिए इसका डायमीटर है 8.7 इंच। ओके, इतने डायमीटर का आप ले लीजिएगा। अब ये पेपर को हमको कट कर लेना है, ठीक है। देखिए इस पेपर को ना हम हाफ सर्कल बराबर कट करेंगे, पूरा पेपर नहीं हटाएंगे। Then आपको क्या करना है, इस तरीके से नहीं, ये सर्कल वाला साइड अंदर हो, इस तरीके से फोल्ड करके बीच में ना एक मार्किंग का निशान बना लेना है, जिससे हमारे सर्कल का बीच वाला पॉइंट निकल आए। तो ये देखिए बीच वाला पॉइंट निकल आया। Then scale रख के एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेनी है आपको। तो देखिए इस तरीके से हमारी ये सीधी लाइन बन चुकी है। Then हमको इंची टेप लेना है और इस सीधी लाइन के दोनों तरफ, क्योंकि ये सर्कल का मिड है, तीन तीन इंच पे मार्किंग कर लेनी। तो 3 इंच यहाँ, 3 इंच यहाँ, यानी टोटल 6 इंच। ओके, then हमें क्या करना है, स्केल लेना है और इन लाइनों को स्ट्रेट कर लेना है। Then आपको क्या करना है, जो स्ट्रेट लाइन है ना उससे थ्री सॉरी टू पॉइंट टू पे ऐसे मार्किंग कर लेनी है। देखिए जो वर्टिकल लाइन सर्कल को काट रही है ना उससे, ठीक। Then आपको क्या करना है, इस तरीके से इन दोनों पॉइंट को मिला देना है। अब हम क्या करेंगे, ये देखिए हमारी लाइन बन चुकी है। अब ये पूरा पेपर हम ट्रिम कर लेंगे, जो हमारी मार्किंग के आउट वाली एज है ना वहाँ पे। तो इस तरीके से मिला के हम पूरा पेपर को कट कर लेंगे, ठीक। तो देखिए पूरा पेपर ट्रिम कर लिया है हमने। तो हमारा फाइनल ये डिज़ाइन है। Then आपको क्या करना है, इसी साइज़ के ऐसे रख के फैब्रिक को आपको कट कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने वेलवेट का फैब्रिक यूज़ किया है। Then हम ये लेस लेंगे। देखिए इसकी जो लंबाई है वो 9 इंच है। Then इसे इस तरीके से ऐसे लगाएंगे। Then दूसरी लेस लेंगे, देखिए 8 इंच की है। Then इसे इस तरीके से ऐसा टेढ़ा लगाएंगे। Then हम यहाँ पे क्या करेंगे, गोल्ड लेस और लेंगे, तो एक गोल्ड लेस इस तरफ अटैच करेंगे, सेम यही गोल्ड लेस इस तरीके से ऐसे अटैच कर लेंगे। सेम ऐसा ही दूसरा पीस लेना है और उस पर भी सेम ऐसे ही आपको लेस अटैच कर लेनी है। तो देखिए मैंने दोनों पीसों पे जो है लेस अटैच कर ली है। Then हम एक और लेस लेंगे, उसे इस तरीके से इस पे और then इस तरीके से इस पे दोनों पे स्टिच कर लेंगे। तो देखिए मैंने दोनों लेस स्टिच कर ली है। अब जो बाकी की लेस है ना उसे काट के पूरा ट्रिम कर देंगे हम। तो देखिए मैंने दोनों ट्रिम करके दोनों पीस रेडी कर लिए हैं। Then हमें क्या करना है, एक और पीस लेना है। तो देखिए ये 3.2 इसकी लंबाई है, आप 3 इंच भी ले सकते हैं। Then इसे इस तरीके से हम पूरा मेज़र कर लेते हैं कि इसकी लंबाई कितनी है। तो देखिए इसकी लंबाई है फोर्टी थ्री इंच। Then आपको क्या करना है, इसे इस तरीके से ऐसे फोल्ड करके पूरा स्टिच कर लेना है। तो देखिए मैंने पूरा स्टिच करके रेडी कर लिया है। देन आपको क्या करना है, एक पीस हटा देना है, कोई भी एक पीस ले लेना है। देन देखिए इन दोनों की जो सिलाई वाली साइड है ना, खुली हुई साइड, वो अंदर बाहर की तरफ करना है और क्लोज वाली साइड अंदर करना है और इस तरीके से ऐसे इस पे प्लेट्स बना लेनी है। मैंने यहाँ पे इसी फैब्रिक का यूज़ किया है। आप चाहें तो अगर ये प्लेट को अवॉइड करना चाहते हैं तो आप क्या करिए, यहाँ पे कोई लेस भी लगा सकते हैं। देन हमें पिन ले लेना है और जो हमने प्लेट्स बनाई है ना उसमें इस तरीके से ऐसे पिन लगा लेना है। आप चाहें तो डायरेक्ट मशीन पे भी रख के प्लेट्स बना सकते हैं। तो इस तरीके से जितनी हमारी लेंथ है ना उसके अकॉर्डिंग हम प्लेट्स बना लेंगे कि इतनी प्लेट्स बना लें कि ये पूरा जो है हमारा जो bag उसको कवर कर ले। ये जो मेरा मैंने यहाँ जो bag बनाया है वो जो ऐश्वर्या राय ने अभी अंबानीज वेडिंग में यूज़ किया है वो bag है, उससे इंस्पायर होके मैंने ये बनाया है। आप ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि ये कैसा बना है। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो इस तरीके से हम पूरी स्ट्रिप को अटैच कर लेंगे। तो देखिए यहाँ हमने पूरी स्ट्रिप को अटैच कर लिया। देन आप इसे ऐसे स्टिच कर लीजिएगा। तो देखिए मैंने स्टिच कर लिया है और ऊपर देखिए थोड़ी थोड़ी सी जगह छोड़ दी है, ठीक है। देन आपको क्या करना है, फैब्रिक लेना है दूसरा, इसको इसके ऊपर इस तरीके से ऐसे रख के और इस तरीके से यहाँ से एकदम मिला के स्टिच करना है। देन जो लेस वाली जगह है ना वहाँ पे स्टिचिंग नहीं लगानी, देन पूरा स्टिच करना है और लेस वाली जगह छोड़ के देन पूरा स्टिच कर देना है। तो और इस तरीके के आपको अस्तर के कपड़े लेना है, इसको यहाँ से पूरा यहाँ तक स्टिच कर लेना है। तो देखिए मैंने दोनों फैब्रिक स्टिच कर दिए हैं। अब हमको क्या करना है, इस bag को सीधा करके इस अस्तर के अंदर डाल देना है। आप चाहें तो सेम कलर का भी अस्तर यूज़ कर सकते हैं। और देखिए इसके जो दोनों एंड है ना, जहाँ पे लेस लगी है वो खुले हुए हैं। अब इस bag को ना इस अस्तर के अंदर डालेंगे। आप सेम कलर का अस्तर यूज़ कर सकते हैं और अस्तर के मेज़रमेंट वही है, मार्किंग जो हमारे पर्स की है। देन आपको क्या करना है, एज मिला के इस तरीके से पूरा स्टिच कर लेना है। तो देखिए मैंने स्टिच कर लिया, सिलाई वाली साइड सिलाई वाली साइड से मिलाई है, इस बात का ध्यान रखना है। देन आपको थोड़ी सी सिलाई खोलना है जहाँ से हमारा जो ये पर्स है ये सीधा हो जाए। तो देखिए हमारी पोटली सीधी हो गई। देन इसके तो आउटर एज है इन्हें मिला के इसको पूरा स्टिच कर लेना है। तो देखिए मैंने पूरा स्टिच कर लिया। देन आपको क्या करना है, अस्तर को पूरा अंदर डाल देना है, ठीक है। देन आपको क्या करना है, किनारे पे इसके पूरा मशीन लगा लेनी है। देन आपको क्या करना है, सिलाई के ऊपर मशीन लगानी है पूरी, सॉरी लेस के ऊपर मशीन लगानी है। पहले ऊपर मशीन लगाई है, देन लेस के ऊपर मशीन लगाई है और लेस के नीचे तरफ मशीन लगाइएगा, ओके। तो देखिए ये मैंने ऊपर मशीन लगाई है, देन मैंने लेस के ऊपर और नीचे दोनों तरफ मशीन लगाई है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। और अब आपको ऐसी दो डोरियाँ ले लेना है, तो मैं आपको इसकी लेंथ बता देती हूँ।
देखिए इसकी लेंथ है ना तीस इंच है। ओके, देन इसमें सुई लगाएंगे और हमने जो लेस के ऊपर और नीचे सिलाई की थी ना वहाँ पे इसको डाल देंगे। तो देखिए हमने ये खुला तो ऑलरेडी छोड़ा हुआ था, है ना। अब यहाँ पे हम इसे लेस डाल देंगे। अगर आप ये ऊपर वाली लेस नहीं लगाते हो तो आप आधा इंच के करीब खुला छोड़ दीजिए। और मैंने वहाँ पे तीन सिलाई लगाई थी, दो, एक ऊपर की तरफ, एक लेस के ऊपर और एक लेस के नीचे। तो हमने एक डोरी एक तरफ डाल ली है। देन हम क्या करेंगे, नॉट टाई कर देंगे ताकि हमारी जो डोरी है वो वापस ना जाए। देन हम क्या करेंगे, दूसरी डोरी ले लेंगे और दूसरी तरफ में डाल लेंगे। तो देखिए हमने दूसरी डोरी भी डाली, इसमें भी हम ऐसा नॉट लगा देंगे। देन इस तरह की लटकन लेंगे और इसमें लटका देंगे। ये ऑप्शनल है, आप लटकाना चाहे तो लटका लें, नहीं तो आप गठान को खींच के अंदर तरफ कर दें तो वो नहीं दिखेंगी। तो मैंने इस तरीके से इसमें दो लटकन मैं लगा लूँगी, अच्छे से टाई कर लूँगी ताकि वो निकले ना। तो देखिए मैंने यहाँ पे पूरी लटकन को अच्छे से टाइट कर दिया है। देन एक स्ट्रिप लेनी है जिसकी चौड़ाई है ढाई इंच और लंबाई है साढ़े बीस इंच। देन आपको क्या करना है, इसे इस तरीके से ऐसे फोल्ड करके पूरा स्टिच करना है। तो देखिए मैंने पूरा स्टिच कर लिया। इसमें पिन लगाएंगे और इसे हम सीधा कर लेंगे। तो देखिए इस तरीके से मैंने इसे पूरा सीधा कर लिया है। देन हमें क्या करना है, इसके ऊपर रख के इसे हम यहाँ पे सिलाई नहीं लगा सकते थे क्योंकि हमारी जो फ्रिल से वो लगे हैं, तो हाथ से इसे फटाफट सिल लेंगे। तो देखिए इस तरीके से हमारा ब्यूटीफुल सा bag बन के तैयार है। और ये जो है एक्स्ट्रा में हमारी लटकन के जो धागे लटक रहे हैं उन्हें काट देंगे। देन इस पर इस तरीके से ग्लू लगा देंगे ताकि जो है वो लटकन वो निकलने के चांसेस बिल्कुल ना रहे। तो ये हमारा ब्यूटीफुल सा bag बन के रेडी है जो बहुत ईजिली लूज और टाइट हो जाता है। तो अगर आपको मेरा ब्लॉग पसंद आया तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। कमेंट करना बिल्कुल मत भूलना। Thank you for watching my channel.